आप सभी लोगों का स्वागत है एक बार फिर से KJ CLASSES के यूट्यूब चैनल पर। हाँ जी, थंबनेल आपने बिल्कुल सही पढ़ा, बात कर रहे हैं रूल 10B की। रूल 10B को लेकर लोगों को कंफ्यूजन है, प्रोफेशनल्स को भी, स्टूडेंट्स को भी। रूल 10B कब से Applicable होगा, किस पर Applicable होगा, एग्जाम में क्वेश्चन आएगा नहीं आएगा, किस अटेम्प्ट के लिए Applicable है, ये सारा डिस्कशन इस वीडियो में करेंगे। रूल 10B बात किस चीज़ की करता है? ये कहता है जो व्यक्ति GST में ऑलरेडी रजिस्टर्ड हैं उन लोगों को अपना आधार वेरिफिकेशन कराना पड़ेगा कुछ केसेस में। अब इसके ऊपर डिस्प्यूट क्या है, जरा डिस्प्यूट समझ लीजिए। डिस्प्यूट क्या है इस रूल को लेकर, इसकी जो नोटिफिकेशन आई वो नोटिफिकेशन आई है, कौन सी नोटिफिकेशन नंबर से रूल आया है, ठीक है ना, और ये नोटिफिकेशन कब आई है जरा एक बार समझ लीजिएगा। ये नोटिफिकेशन नंबर आई 35 और ये आई 24 सितंबर 2021 को। तो 24 सितंबर 2021 को नोटिफिकेशन आ गई। सीए एग्जाम का रूल ये रहता है कि अगर कोई भी चीज़ 31 अक्टूबर से पहले आई है वो मई 2023 के एग्जाम में आएगी। लेकिन ये नोटिफिकेशन आ तो गई थी, लेकिन ये रूल Applicable नहीं हुआ था। तो सर ये रूल Applicable कब से हुआ है जरा बता दें। तो अगर मैं आपको बताऊं कि रूल Applicable कब से हुआ, एक नोटिफिकेशन नंबर आई 38 जो कि 21 दिसंबर को आई, और उसने बोला कि भाई ये रूल 1 जनवरी से Applicable होगा। और अगर ये रूल 1 जनवरी से Applicable होता है तो ये मई के एग्जाम के लिए रेलिवेंट नहीं है, नवंबर के लिए रेलिवेंट है। लेकिन इंस्टीट्यूट ने एक कारनामा और किया। इंस्टीट्यूट ने क्या करा, जो अपनी आरटीपी रिलीज करी नवंबर 2022 की, उस नवंबर 2022 की आरटीपी में एक क्वेश्चन पूछ लिया, और ये पूछ लिया कि भाई क्या आधार ऑथेंटिकेशन, ठीक है, क्वेश्चन क्या है जरा ध्यान से पढ़िए, Aadhaar authentication is not required for person who are already registered under GST। जबकि ऐसा नहीं है। अगर हम सेक्शन 25, ठीक है, सब सेक्शन 6A को पढ़ेंगे तो वो सिंपली कहता है कि नहीं नहीं आपको आधार ऑथेंटिकेशन कराना है, जो लोग पहले से रजिस्टर्ड हो गए हैं उन्हें भी कराना है, और इसके लिए रूल भी आ गया है, ठीक है ना। तो आप आंसर में क्या लिखेंगे, सर ये क्वेश्चन पूछा ही क्यों गया, ठीक है ना, क्योंकि ये तो मई 23 के लिए Applicable ही नहीं था, ठीक है। और इंस्टीट्यूट का जो स्टडी मटेरियल है सीए इंटर का, उसके अंदर भी रूल 10A तो पूछा गया है, 10B नहीं पूछा गया, लेकिन आरटीपी में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो अब आपको करना क्या है भाई, जब आरटीपी में क्वेश्चन है तो इसे तैयार करके ले जाना, और अगर ये आपसे पूछे तो भाई इसका आंसर दे देना, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है जरा ध्यान से समझ लीजिए कि भाई आधार ऑथेंटिकेशन मैंडेटरी है। ये वाली बात कौन कहता है, सेक्शन 25 6A, ठीक है, इस बात को कहता है कि भाई आपको मैंडेटरी आधार ऑथेंटिकेशन कराना है अगर आप GST में रजिस्टर्ड हो गए हो। इसके लिए नया रूल 10 भी इन्होंने इंसर्ट किया, और ये आया कब से, 1 जनवरी 2022 से। तो जो लोग प्रोफेशनल अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो उन्हें भी बता दूं कि अगर आपके क्लाइंट का किसी का आधार ऑथेंटिकेशन नहीं हुआ है तो आपको वो कराना पड़ेगा। अब ये आधार ऑथेंटिकेशन जो कराना है किन किन केसेस में कराना है, इन्होंने ये बोला है कि सारे केसेस में जरूरी नहीं है अभी।
लेकिन दो तीन केसेज ऐसे हैं, अगर आपने उसमें आधार ऑथेंटिकेशन नहीं कराया, आप पहले से ही GST में रजिस्टर्ड है, ठीक है, जिसकी बात हमारा सेक्शन 25 सिक्स ए करता है, तो आपको कराना पड़ेगा। कौन कौन से में कि अगर आप एक रिवोकेशन की एप्लीकेशन फाइल कर रहे हैं, रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है और उसके बाद रिवोकेशन करने जा रहे हैं, तो अगर आपका आधार ऑथेंटिकेशन नहीं है तो आप ये नहीं कर पाएंगे, तो ये आपको मैंडेटरी कराना है। अगर आप कोई रिफंड एप्लीकेशन फाइल कर रहे हैं इन आर एफ डी जीरो वन में, ठीक है, हालांकि रिफंड CA इंटर के लेवल पर नहीं है, लेकिन फिर भी जब आरटीपी में सॉल्यूशन दिया तो मैं आपको समझा रहा हूँ कि अगर आप रिफंड एप्लीकेशन कर रहे हैं तो आपको भी जरूरी है। अगर आप रिफंड कर रहे हैं IGST paid on goods export out of India, मतलब कि आपके गुड्स आउट ऑफ इंडिया जाते हैं, ठीक है, और आपने जो उस पर IGST पेड करा उसका रिफंड क्लेम करते हैं रूल 96 के अंदर, तो भी आपको मैंडेटरी रजिस्ट इसमें आधार ऑथेंटिकेशन कराना है। अब जब आधार ऑथेंटिकेशन की बात आएगी तो किस किस को कराना है, कैसे कैसे कराना है, कि भाई जिस व्यक्ति के पास GST सर्टिफिकेट है वो आधार ऑथेंटिकेशन कराएगा। अगर वो प्रोप्राइटर है, ठीक है, प्रोप्राइटरशिप फर्म है तो प्रोप्राइटर कराएगा, पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनर आधार ऑथेंटिकेशन कराएगा, एचयूएफ है तो कर्ता कराएगा, अगर कंपनी है तो मैनेजिंग डायरेक्टर या होल टाइम डायरेक्टर कराएगा, और अगर कोई भी managing committee association of person है उसका जो मैनेजिंग कमेटी का मेंबर होगा वो कराएगा, अगर ट्रस्ट है तो ट्रस्टी कराएगा। तो इन केसेस में आधार ऑथेंटिकेशन जो एग्जिस्टिंग रजिस्टर्ड पर्सन है उन्हें कराना मैंडेटरी है एज पर सेक्शन 25 6 A read with rule 10B। और ये 10B जो रूल है ये पिक्चर में आ चुका है, ठीक है। तो अगर आप पोर्टल पर भी जाके देखोगे GST पोर्टल पर तो वो आएगा। तो आपके एग्जाम में CA इंटर में मई 23 में तो शायद ये क्वेश्चन ना पूछा जाए, लेकिन नवंबर 23 में पूछा जा सकता है। और मई 23 के जो लोग एग्जाम दे रहे हैं, मैं आपको बता दूं आपकी आरटीपी में है नवंबर 22 में, तो कोई बड़ी बात नहीं है, आपसे भी पूछ ले, तो तैयार होके जाना। आपके स्टडी मटेरियल में नहीं है, हो सकता है बहुत सारे टीचर्स ने इसे ना कराया हो, लेकिन मैं आपको आरटीपी के माध्यम से करा रहा हूँ। और इसमें करना कैसे होता है, अगर आधार नंबर असाइन नहीं किया गया, ठीक है ना, सिर्फ आपने एप्लीकेशन कर रखी है, आधार नंबर अभी आपको नहीं मिला है, तो वो क्या करेगा, वो अपनी एनरोलमेंट आईडी दे देगा, ठीक है, साथ में कोई बैंक की पासबुक या वोटर आईडी कार्ड या पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस दे देगा, ठीक है ना। तो आपको इसका पूरा आंसर लिखना है जो इंस्टीट्यूट ने दे रखा है रूल 10B का, ठीक है। हालांकि जो रूल 10B होता है, जो लोग सेक्शन 25 6D में होते हैं, ठीक है, उन पर ये Applicable नहीं होगा, ठीक है। क्यों Applicable नहीं होगा भाई, इन्हें गवर्नमेंट ने माफ कर रखा है, ठीक है ना। लेकिन अगर आप, जो मैंने आपको बताया कि आधार ऑथेंटिकेशन आपको कराना है, आपका आधार नंबर नहीं है तो आप ऐसे कर सकते हैं। फिर 30 दिन के बाद आप क्या करेंगे, फिर प्रॉपर आपको आधार नंबर जब आपको अलॉट हो जाएगा तब आप आधार ऑथेंटिकेशन करा लेंगे, ठीक है, तो अब आपको क्लियर हो गया कि रूल 10B के अंदर किसे किसे आधार ऑथेंटिकेशन कराना है, कौन से एग्जाम के लिए ये Applicable है। अगर ये आपको क्लियर हुआ है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताना। फिर दोबारा रिपीट कर दे रहा हूँ, आपका जो स्टडी मटेरियल है सीए इंटर का, उसमें रूल 10A तो बताया गया है, लेकिन 10B मुझे कहीं देखने को नहीं मिला, ना ही जो स्टैचुरी अपडेट्स है उसमें देखने को मिला। अगर आपको कहीं देखने को मिला है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताना। और अगर ये दोनों नोटिफिकेशन आप चाहते हैं कि हम आपको दे दें तो आप टेलीग्राम ग्रुप में या व्हाट्सएप करके दोनों नोटिफिकेशन हमसे ले सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं। और अगर आपको रेगुलर क्लासेस चाहिए सीए इंटर की तो आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या अगर आप प्रोफेशनल हैं और अगर आपको प्रोफेशनल बैच चाहिए तो आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। Thank you for watching.